अन्य से उदासीन। देखो यहाँ ध्यान दो, उदासीन माने क्या? कि दुश्मनी न कर लेना, बाप से, माँ से, बीबी से, बेटे से, पति से दुश्मनी। हाँ, इसके कारण हम भगवान की ओर नहीं जा पा रहे हैं। किसके कारण? ये हमारा बाप बड़ा दुष्ट है, नास्तिक है, हमारी माँ ऐसी है, हमारी बीबी ऐसी है। अरे कोई खराब नहीं है दुनिया में, सब बेचारे आनंद के भूखे हैं। जैसे तुम आनंद चाहते हो बाप से, ऐसे बाप आनंद चाहता है तुमसे। सब बेचारे भूखे हैं, अपना भूख अपनी मिटाने के लिए एक दूसरे से स्वार्थ सिद्धि चाहते हैं। कोई बुरी बात नहीं है, वो तो नेचर है, क्या करें, तुम भी तो चाहते हो, ऐसे वो भी चाहता है। तो इसलिए दुश्मनी करोगे तो वो आ जाएगा मन में। जितना असर दोस्ती का होता है उतना ही दुश्मनी का होता है। तो दुश्मनी करोगे तो एक ही तो मन है, भगवान से प्यार कौन करेगा? उधो जी मन न भये दस बीस, गोपियों ने कहा था। अनन्य किसे कहते हैं? अनादिकाल से हम लोगों ने अनंत जन्मों में अनंत घंटों तक भगवान की भक्ति की है, लेकिन भगवान की एक शर्त अनन्यता उसे नहीं पूरी की। वेद कहता है तमेव विदित्वा, उसको ही ही लगाता है। भागवत कहती है भक्त्या हमें कया एक मात्र। गीता कहती है मामेकम शरणम ब्रज। अनन्य माने एक, न अन्य अनन्य, समास हो जाता है। जैसे अनेक न एक अनेक, न अंत अनंत।
वैसे ही ये शब्द बना है अनन्य, अन्य नहीं। इसके लिए दो सूत्र बना दिए नारद जी ने। चौरासी सूत्र में दो सूत्र, तस्मै अनन्यता तद विरोधिषुदासीनता च, नौवां सूत्र। दूसरा बनाया अन्याश्रयाणाम त्यागो अनन्यता। इन दोनों सूत्रों का अर्थ है कि अन्य का आश्रय अवलंब, अर्थात उसमें मन का अटैचमेंट न हो। अरे अन्य माने क्या? अन्य माने माया। भगवान के सिवा अन्य है क्या? अरे एक तो हम हैं अन्य और एक माया है। तो हम तो भक्ति करने वाले हैं। अगर भगवान के अलावा कोई बचा तो माया, तो माया में अटैचमेंट न हो। अटैचमेंट, माया का सेवन करना है। माया के सेवन के बिना <laughs> दस मिनट भी नहीं कोई जी सकता। अरे आप लोग हवा लेते हैं इस माइक जगत का, हाँ सांस लेते हैं। अगर कोई मुंह और नाक बंद कर दे तो तो दो मिनट में राधे राधे। पृथ्वी पर चलते हैं, हाँ, अगर कोई कहे ज्ञानी से कि तुम संसार को मिथ्या कहते हो, छोड़ दो हमारी पृथ्वी, कहाँ जाएगा? तो अन्य माने माया, माइक पदार्थ, माइक व्यक्ति, दो चीजें। माइक पदार्थ ये देखने का, सुनने का, सूंघने का, खाने पीने का, स्पर्श करने का, ये पांच इंद्रियां हैं हमारी ज्ञानेंद्रियां, इनके पांच सब्जेक्ट हैं। तो इन पांचों में, जगत संबंधी पांचों में मन का अटैचमेंट न हो। सेवन करो, गृहीत्वा इंद्रियैरर्थान न द्वेष्टि न हृष्यति विष्णोर्मायामिदं पश्यन् सवै भागवतोत्तमः। भक्तों में सर्वश्रेष्ठ उसको माना गया है जो संसार का सब सेवन करे लेकिन मन का अटैचमेंट न हो। मन का अटैचमेंट अलग वस्तु है, सेवन अलग वस्तु है। ग्यारह दो अड़तालीस bhagwat. इसी को सासंग भक्ति कहते हैं, जिसमें अटैचमेंट हो मन का संसार में और इंद्रियों से भगवान की भक्ति करे। और एक होता है कि इंद्रियों से संसार का सेवन करे और मन से भगवान की भक्ति करे। ये दो एक दूसरे के विरोधी हैं। तो जो गीता में कर्मयोग कहा गया है वो है कि मन भगवान में रहे, तन संसार में। संसार को शरीर चाहिए, मन नहीं। किसी का काम कर दो उसे खुशी है, और काम न करो, खाली मन से प्यार करो तो कोई नहीं चाहेगा। ऐसी माँ, ऐसा बाप, ऐसी बीवी, ऐसा पति।
तो संसार में, या संसार माने दो होता है, ध्यान रखो, संसारी सामान या संसारी आदमी, यानी चेतन या जड़। अब संसारी आदमी हो, चाहे पशु हो, चाहे पक्षी हो, चेतन हो, चाहे संसारी सामान हो, खाने पीने का, किसी चीज का। स्वामी राम तीर्थ को सेव में बड़ी आसक्ति थी, तो उन्होंने सेव रख दिया सामने और देखते रहे दो तीन दिन, वो सड़ गया, तब तक खाएंगे नहीं तुझको। अरे एक फकीर था डायोजिनीज यूनान में, तो मूर्ति के आगे खड़ा होकर भिक्षा मांगता था और बड़ा मशहूर फकीर। तो लोगों ने कहा बेचारा पागल हो गया, देखो मूर्ति से मांग रहा है खाना। फिर लोगों ने पूछा हिम्मत करके, आप मूर्ति से क्यों मांगते हैं? तो उन्होंने कहा हम इसलिए मांगते हैं कि जब आप लोगों से मांगे और आप लोग न दें तो हम बुरा न माने, इसका अभ्यास कर रहे हैं, क्योंकि मूर्ति तो कुछ बोलेगी नहीं और हम मांगे जाएंगे। ऐसे तो करते हैं ना हम लोग भी, कार में बैठे रहते हैं और बाहर से बच्चे या लड़कियां लड़के छोटे छोटे मांगने आते हैं, हम उनकी तरफ देखते ही नहीं, और तरफ देखते हैं। जो समझदार लोग हैं, और जो थोड़ा नासमझ है वो कहते हैं जा जा, और समझदार कहते हैं काहे को हम बोलने का <laughs> कष्ट करें, इधर देखेंगे। वो थोड़ी देर में बाबूजी बाबूजी करके चला जाता है अपना। इतने में लाइट खुल गई, गाड़ी चली। तो ये संसार के सामान में जिसका अटैचमेंट होता है वो अनन्य नहीं, अथवा संसारी व्यक्ति में अटैचमेंट हो जाए। संसारी व्यक्ति का अर्थ समझे रहना, मायाबद्ध। अगर हमारा बाप माया से परे है तो उसमें अटैचमेंट करो।
अगर हमारा बेटा महापुरुष है, हाँ करो उससे अटैचमेंट, गोलोक जाओगे। जिस पर्सनैलिटी में मन का अटैचमेंट होगा, मरने के बाद उसी का फल मिल जाएगा। बड़ी सीधी सी फिलॉसफी है। जैसे एक बाप के चार लड़की है, उन्होंने चार लड़कों से ब्याह कर दिया, एक लड़का आईएएस में आ गया तो उसकी बीबी मेम साहब हो गई, कलेक्टर की बीबी हो गई, और एक क्लर्क रह गया, वो बबुआइन हो गई, एक का पति शराबी हो गया तो वो बेचारी भिखारिन हो गई। ऐसे ही ये मन है, इसका अटैचमेंट जहां होगा मरने के बाद उसी का फल मिलेगा। तो अनन्य बनने के लिए भगवान इसलिए कहते हैं कि मरने के बाद तुम हमारे पास आओ, हमारे पास आओगे तो हमारी प्रॉपर्टी मिल जाएगी। क्या प्रॉपर्टी है आपके पास? अनंत ज्ञान, अनंत आनंद, अनंत जीवन। यही तो हम लोग चाहते हैं ना। एक मूर्ख यानी भोला भाला कहता है भगवान से कि महाराज अगर हम आपसे प्यार करें और संसार से भी करें तो आपको क्यों एतराज होता है? हमारे संसार में देखो, एक आदमी अपने बाप से भी प्यार करता है, माँ से भी करता है, बीबी से भी करता है, बेटा बेटी से भी करता है, भाई बहन से भी करता है, और कोई एतराज नहीं करता कि तुम उससे क्यों प्यार कर रहे हो जी। किसी माँ ने आज तक कहा कि तुम बाप से प्यार क्यों करते हो, तुम बीबी से प्यार क्यों करते हो? <laughs> कोई नहीं कहेगा, बल्कि और राय देंगे। आइए भगवान को क्या ईर्ष्या है? ए, अगर एक सेकंड को भी संसार को लाए हृदय में तो मैं बिस्तर बांध कर चला।
हाँ, द्रौपदी ने अपने दांत से साड़ी दबाया, आखिरी ताकत। अब दस हजार हाथी का बल दुशासन में एक स्त्री दांत से साड़ी दबा के क्या करेगी? तो भगवान द्वारिका में थे, खाना खा रहे थे। ओ उनका हाथ का गस्सा मुंह में जाने वाला था, वहीं रुका रहा और आंख बंद करके ऐसे मुंह किए रहे। रुक्मिणी ने कहा, महाराज खाना क्यों नहीं खा रहे? उन्होंने हाथ से इशारा किया, बोलो मत, सीरियस मामला है। क्या है? एक भक्त पुकार रहा है। तो जाओ फिर महाराज। क्या जाऊं, अभी वो दांत का बल लिए है अपने पास, अनन्य नहीं बना, अनन्य नहीं बना, अभी एक बल है उसके पास दांत का। तो जब दांत से साड़ी खसकी तो द्रौपदी ने हाथ उठा दिया, हा नाथ द्वारिका वासिन, और तुरंत वो साड़ी में भगवान आ गए और दुशासन खींचे जाए, साड़ी बढ़ती जा रही है। अब भगवान को कैसे हराएगा दुशासन? तो अनन्य माने संसारी सामान या संसारी चेतन, इनमें मन का अटैचमेंट न हो तो वो अनन्य है। तो भगवान कहते हैं, देखो जी, तुम जो प्रश्न कर रहे हो कि संसार में हम माँ बाप बेटा बीबी सबसे प्यार करते हैं, किसी को ऐतराज नहीं, तो हम भी कहते हैं कि तुम हमारे परिवार से प्यार करो, हम तो और खुश होंगे। हमारे भक्त से जो प्यार करे तो हम तो अपने प्यार से हजार गुना बड़ा मानेंगे उसको। हम तुमको माया वाले से इसलिए रोकते हैं कि जैसे कोई व्यक्ति साबुन लगा के बहुत गंदा कपड़ा थोड़ा सा उसने मैल छुड़ाया, उसके बाद फिर गंदगी में डुबा दिया, फिर बाहर निकाला और साबुन लगाया, फिर गंदगी में डुबा दिया, तो कपड़ा कभी नहीं धुलेगा, फट जाएगा।
यानी मन को शुद्ध करना है तो शुद्ध पर्सनैलिटी में अटैचमेंट करने से शुद्ध होगा, और शुद्ध पर्सनैलिटी भगवान और महापुरुष। और संसार पाप से युक्त गंदा अंतःकरण वाला, उसको लाओगे तो मन गंदा हो जाएगा। ऐसे ही क्या कम गंदा है अनादिकाल से। तो अन्य से उदासीन, देखो यहां ध्यान दो, उदासीन माने क्या? कि दुश्मनी न कर लेना, बाप से, मां से, बीबी से, बेटे से, पति से दुश्मनी। हाँ, इसके कारण हम भगवान की ओर नहीं जा पा रहे हैं। किसके कारण? ये हमारा बाप बड़ा दुष्ट है, नास्तिक है, हमारी मां ऐसी है, हमारी बीबी ऐसी है। अरे कोई खराब नहीं है दुनिया में, सब बेचारे आनंद के भूखे हैं। जैसे तुम आनंद चाहते हो बाप से, ऐसे बाप आनंद चाहता है तुमसे। सब बेचारे भूखे हैं, अपना भूख अपनी मिटाने के लिए एक दूसरे से स्वार्थ सिद्धि चाहते हैं। कोई बुरी बात नहीं है, वो तो नेचर है, क्या करें, तुम भी तो चाहते हो, ऐसे वो भी चाहता है। तो इसलिए दुश्मनी करोगे तो वो आ जाएगा मन में। जितना असर दोस्ती का होता है उतना ही दुश्मनी का होता है। गोपियों ने प्यार से श्री कृष्ण से प्यार किया, अनुकूल भाव से, वो भी गोलोक गई। और बड़े बड़े राक्षसों ने दुश्मनी किया, कंस वगैरह ने, वे भी गोलोक गए। जैसे पारस से लोहा छू जाए तो सोना बनेगा, चाहे प्यार से छुआ दो चाहे लड़ा दो, सोना बनेगा। शंकराचार्य ने माना, लौह शलाका निबहई, अगर लोहे की कुल्हाड़ी से भी तुम मारो पारस में तो भी वो पारस कुल्हाड़ी को सोना बना देगा। ये नहीं सोचेगा कि इसने हमको मारा है, इसको हम सोना नहीं बनाएंगे।
तो भगवान जिसको मारते हैं वो राक्षस भी गोलोक जाता है। तो दुश्मनी करोगे तो एक ही तो मन है, भगवान से प्यार कौन करेगा? उद्धव जी मन न भये दस बीस, गोपियों ने कहा था कि तुम अद्वैत ज्ञान का उपदेश करने आए हो, किसको कर रहे हो? मन को ना। वो तो चला गया श्याम सुंदर के पास, मेरे पास है ही नहीं। तो अब तुम्हारा ये अद्वैत ज्ञान कौन सुने, कौन समझे, कौन माने? उद्धव की बोलती बंद हो गई। तो अनन्य का मतलब है भगवान और गुरु में ही प्यार हो मन का, और संसार में इंद्रियों का व्यवहार हो तन का, वो अनन्य है। सब गृहस्थ में महापुरुष हुए थे हमारे इतिहास में, ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, वशिष्ठ, भरद्वाज, गौतम, कपिल, कणाद, सब महापुरुष। और सबसे बड़ी तो गोपियां हैं, वो भी गृहस्थ में थी। लेकिन या दोहने वहनने मथनो पलेप प्रेंखेंख नार्भरुदितो क्षण मार्जनादौ गायन्ति चैन मनुरक्त धियो श्रुकंठ्यो धन्या ब्रजस्त्रिय उरुक्रम चित्तयाना। उनका मन श्याम सुंदर में ही रहता था। जो भी गृहस्थ का काम कर रही हैं, काम करती थी। अजी ऐसा कैसे होगा? कुछ लोग सोचेंगे, आप सब लोग करते हैं ये। आप लोग बताइए कितने में आपके मन का अटैचमेंट है? एक बाप होगा, एक माँ होगी, हाँ, किसी को वो भी नहीं होगा, हम्म, एक बीबी होगी, हाँ, एक पति होगा, हाँ, किसी के वो भी नहीं होगा, हाँ, और बेटा बेटी कुछ होंगे, दो चार छह दस, हाँ, बस इतने में तुम्हारे मन का अटैचमेंट है ना, हाँ। और बाकी जगह क्या करते हैं आप? आइए आइए आइए, <laughs> आप तो कभी आते ही नहीं, बहुत खुशी हुई। और जो चला गया है, कैसे आ गया?
एक्टिंग करते हैं, एक्टिंग यानी व्यवहार। प्राइम मिनिस्टर आ रहा है, अब सारे कर्मचारी भाग दौड़ कर रहे हैं, अरे कहीं उनको गड़बड़ न कुछ मिल जाए। जब चला गया वो प्राइम मिनिस्टर, अब सांस लिया कलेक्टर ने, कमिश्नर ने, सब ऑफिसरों ने, चला गया साला। नाक में दम था, दस दिन से सोए नहीं। इसकी सफाई करो, इसकी ये करो, उसकी ये करो, उसकी ये करो, और स्वागत कहते हैं इसको, ये स्वागत है। <laughs> हाँ? यानी हम अभ्यास है हमको, खूब एक्टिंग करते हैं सारे संसार में। बिना प्यार के दूसरे के बच्चे को देखा, ए, ले, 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 तो उसकी माँ बेवकूफ बन जाती है कि हमारे बच्चे से प्यार कर रहा हूं, बड़ा अच्छा है। दूसरे के बच्चे से भला कौन प्यार करेगा। सब एक दूसरे को ठग रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं। एक एक व्यवहार में सफेद झूठ। सारा संसार दुखी है, अशांत है। अरबपति खरबपति सब, लेकिन किसी के पूछने पर बोलते हैं ऑल राइट। एक भी राइट नहीं है, सब गड़बड़ है। क्योंकि भगवत प्राप्ति के बिना माया जाएगी नहीं। माया के बिना गए संसारी कामनाएं, क्रोध लोभ मोह जाएगा नहीं, तो फिर शांति और सुख ये कहाँ है? टेंशन होगा ही। सब कुछ तो है, हाँ, बाप भी है, माँ भी है, भाई भी है, बहन भी है, पति भी है, बेटा भी है, बीबी भी है, सब कुछ है, हाँ है, लेकिन क्या हुआ? आत्महत्या कर लिया उसने। हेलो, सब कुछ है और फिर भी हाँ वो कुछ सोचा होगा, टेंशन, और बस सोचते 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 जहर खा लिया। देखो बच्चे बड़े बड़े आदमियों के कहीं हाई स्कूल फेल हो गए, इंटर फेल हो गए, खुदकुशी कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। अरे फिर पढ़ लेना एक साल। <laughs> छोटी छोटी बातों में फील करके। तो अनन्य होना परमावश्यक है। संसार में मधुर व्यवहार करो, व्यवहार। देखो, एक नर्स तमाम बच्चे पैदा करती है, वो लेडी डॉक्टर हो, वो नर्स किसी बच्चे से प्यार नहीं करती, मुंह बनाती रहती है मुस्कुराने का, ये आपका बच्चा है, <laughs> मर गया, बाहर ले जाइए, बाहर, मर गया मर गया, क्या करना हमको, कोई हमारा बच्चा थोड़ा ही है। एक्टिंग, व्यवहार, सर्वत्र व्यवहार, और भगवान और महापुरुष में प्यार, भोलापन, शरणागति, ये दो विरोधी चीजें करनी होगी संसार में रहकर, वो भवसागर से पार हो सकता है। अगर भगवान के एरिया में चालाकी ले गए मरे, और अगर संसार के एरिया में भोले बन गए मरे। ठग लेंगे लोग, खा जाएंगे लोग तुमको झूठा विश्वास दिला करके। और देखो करोड़ों लोग हमारे संसार में ठगाई में आते हैं, बड़े बड़े समझदार, हम तुम्हारा एक लाख दो लाख कर देंगे, <laughs> चले एक लाख दो लाख करके <laughs> चला गया रात को। <laughs> रोज आप लोग अखबारों में पढ़ते सुनते हैं। तो संसार में चालाक बनो और भगवान के एरिया में भोले बनो। पांडित्यम निर्विद्य बाल्येन तिष्ठासेत, बृहदारण्यकोपनिषद तीन पांच एक। चालाकी, बुद्धिमत्ता, ये सब फेंक दो और भोले बालक बनकर भगवान को रोकर पुकारो, तब वो मिलेंगे, तब वो प्यार करेंगे, तब अंतःकरण शुद्ध होगा। ये अनन्य का भावार्थ है।